ये डिज़ाइन आप जैसे अपनी सूट की बाजू की मोहरी पे लगा सकते हैं। एक डोरी लेनी है, डोरी को इस तरह से फिक्स कर लेना है और यहाँ पर दोनों साइड से बराबर इस तरह से डोरी को घुमाते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। जो भी मार्क किया है इसी तरह पूरे पे इस डोरी को अटैच कर देंगे। ये डिज़ाइन आप अपने बाजू पे कहीं भी लगा सकते हैं। तो इस तरह सेट हो गई है। अब यहाँ पर बीड्स लगा देंगे एक एक करके। तो ये खाली जो प्लेस है यहाँ पर बीड्स लगा देंगे। तो ये डिज़ाइन आप जैसे अपनी सूट की बाजू की मोहरी पे लगा सकते हैं। फ्रिल वाली बाजू की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे। इसके लिए बाजू की कटिंग कर ली है और यहाँ पर फ्रिल के लिए लिया है अढ़ाई इंच चौड़ा है, बीस इंच यहाँ से लिया है। ये कपड़ा डबल में है और यहाँ पर एक कपड़ा और लेना है। यहाँ पर तीन इंच चौड़ा है और इसके बराबर लेना है। यहाँ पर शेप लगाएंगे दो इंच की और इस तरह शेप लगा के कटिंग कर देनी है। और यहाँ पर ये कपड़ा अटैच करना है। ये कपड़ा यहाँ पर ऐसे रखेंगे और इसी तरह यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। एक्स्ट्रा कट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर थोड़ा थोड़ा कट लगा लेंगे और ये है कपड़ा, इसे भी इस तरह कट कर लेना है और यहाँ पर सीधा करके सिलाई लगा देंगे। और ये कपड़ा है डबल करके इसकी फ्रिल बना लेनी है और फ्रिल को यहाँ पर अटैच करना है इस पीस के साथ। तो यहाँ पर इस तरह फ्रिल हमारी अटैच हो गई है। यहाँ पर एक हमें लेस लगा देनी है। तो इस तरह हमारी फ्रिल वाली बाजू बन गई है। डिज़ाइन अच्छा लगा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। प्लाजो पैंट में इलास्टिक डालने का आसान तरीका। इसके लिए हमें इलास्टिक कितनी लेनी है यहाँ पर, तो यहाँ पर जितनी भी हमारी कमर है उसमें से हमें छः इंच माइनस कर देना है। जैसे मेरी यहाँ पर चालीस इंच है, उसमें छः इंच माइनस करके यहाँ पर ये थर्टी फोर इंच लेना है। इस तरह ज्वाइन करके यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। अब यहाँ पर देखिए मैंने कपड़ा ये आधा आधा इंच फोल्ड कर दिया है। अब यहाँ पर रखेंगे इस इलास्टिक को और यहाँ पर इस तरह से कपड़े को फोल्ड करना है। ये हमारे कपड़े पे सिलाई लगनी चाहिए, इलास्टिक पे नहीं लगनी चाहिए। तो इस तरह से हमें रख लेना है कपड़ा सेट करके और यहाँ पर इस कपड़े पे हमें यहाँ पर सिलाई लगाते जाना है। तो इलास्टिक हमारी अंदर ही रहेगी, इलास्टिक पर सिलाई नहीं आनी चाहिए। इस तरह से पूरी सिलाई लगा देनी है। अब यहाँ पर इस तरह से कपड़े को खींच लेंगे, चारों ओर प्लीट्स हो जाएंगे। तो इलास्टिक डल गई है। अब यहाँ पर सेंटर में भी सिलाई लगा सकते हैं। अच्छा लगे वीडियो तो कमेंट करें। सूट का गला बनाएंगे, इसके लिए बुकरम लगा के गले को रेडी कर लिया है। अब गले को इस तरह सेट करना है और सेंटर से सिलाई लगा लेंगे। अब यहाँ से ये मार्किंग है, यहाँ से सिलाई लगा देनी है और यहाँ पर जिस तरह मार्किंग की है उसी तरह से सिलाई लगाते जाना है। तो जब तक सिलाई लग रही है, वीडियो आपको अच्छा लगे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। इस तरह आधा आधा इंच रख के कटिंग कर लेनी है।
यहाँ पर इस तरह कटिंग कर लेंगे और यहाँ पर कट्स लगा लेने हैं क्योंकि राउंड है तो जब हम सीधा करेंगे अच्छे से शेप आएगी। और ये भी कटिंग कर लेनी है यहाँ से। इस तरह कॉर्नर अच्छे से निकालते हुए सीधा कर लेंगे गले को। गला को सीधा करने के बाद यहाँ पर प्रेस कर लेनी है जिससे अच्छे से हमारा गला यहाँ पर बैठ जाए और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। इस तरह हमारा गला बन के रेडी हो गया है।